Namaskar doston, स्वागत है एक और नई शानदार वीडियो में। मेरा नाम है pradeep, आप देख रहे हैं technology up. और दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इंस्टेंट personal loan app के बारे में। आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी इंस्टेंट personal loan app के बारे में बताने जा रहा हूं। कंप्लीट प्रोसेस आपको दिखाऊंगा अप्लाई करके कि अगर आपको कोई ऐसी मेडिकल इमरजेंसी होगी, कोई दूसरी ऐसी इमरजेंसी होगी कि आपको पैसों की नीड है, पैसों की ज़रूरत है, कहीं से भी पैसों का बंदोबस्त नहीं हो रहा, आपको loan लेना है, तो इस ऐप के माध्यम से सिंपल अपने मोबाइल से इंस्टेंट आप loan ले सकते हो और पैसा सीधा आपके बैंक अकाउंट में क्रेडिट कर दिया जाता है। कंप्लीट प्रोसेस आपको दिखाऊंगा कैसे अप्लाई करना है। इस ऐप के माध्यम से आपको पाँच हज़ार रुपये से लेकर पचास हज़ार रुपये तक का इंस्टेंट आपको loan मिल जाता है। क्या क्या डॉक्यूमेंट आपको देने रहेंगे, कैसे अप्लाई करना है, ए टू जेड जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए और आगे इस तरह की हेल्पफुल नॉलेज बेस्ड वीडियो पाना चाहते हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए अब आपको स्टेप बाय स्टेप आपको दिखा देता हूं, कंप्लीट जानकारी मैं आपको दे देता हूं। तो देखिए इस ऐप का नाम है इंस्टेंट फंड, यानी कि तुरंत आपको loan मिल जाता है, पैसे मिल जाते हैं। इस ऐप का जो लिंक है मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां से भी इंस्टॉल कर सकते हो और कमेंट भी मैंने पिन कर दिया है, वहां से भी आप इंस्टॉल कर सकते हो। बाकी ये जो ऐप है गूगल का जो प्ले स्टोर है उस पर अवेलेबल है और एनबीएफसी के साथ जुड़ी हुई है। एनबीएफसी के माध्यम से आपको loan दिया जाएगा। अब यहाँ पर तीन स्टेप में आपको loan मिल जाएगा। सबसे पहले आपको क्या करना है, आप ऐप को इंस्टॉल कर लेना है, उसके बाद अपनी एलिजिबिलिटी चेक करनी है। जब एलिजिबिलिटी चेक हो जाए उसके बाद आपको loan का टर्नओवर आपको जो है सेलेक्ट करना है और उसके बाद सिंपल आपका पैसा आपके बैंक अकाउंट में क्रेडिट कर दिया जाता है। अब यहाँ पर देखिए, अब इंस्टेंट फंड, यहाँ पर आपको fast approval मिल जाता है, पैसा तुरंत बैंक अकाउंट में आएगा। Fast approval ऐप है ये और कम इंटरेस्ट पर आपको loan मिलता है। इसके साथ साथ और यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ, सौ परसेंट पेपर लेस प्रोसेस है, कहीं पर कोई डॉक्यूमेंट भेजना नहीं है, सिंपल सारा का सारा प्रोसेस अपने मोबाइल से आप कर सकते हो। Life time access to credit, सौ percent safe and secure app है, नो कोलेटरल नो गारंटीयर, यानी कि loan लेने के लिए आपको ना तो कोई डॉक्यूमेंट से कुछ चीज़ गिरवी रखने की जरूरत है, ना गारंटीयर की जरूरत है। इसके साथ साथ इजी, इजी रीपेमेंट ऑप्शन आपको मिल जाता है। इनकी वेबसाइट का लिंक भी मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, इनकी वेबसाइट भी है, तो वेबसाइट के माध्यम से भी आप जो है यहाँ पर वेबसाइट जब इनकी ओपन करेंगे तो आपको डाउनलोड ऐप का ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ से भी ऐप को इंस्टॉल कर सकते हो। बाकी मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इस ऐप का लिंक दे दिया है। अब यहाँ पर बता रखा है कि आप loan किस लिए ले सकते हो, एजुकेशन के लिए loan ले सकते हो, हॉस्पिटल का जो बिल है उसको पे करने के लिए आप loan ले सकते हो, इसके साथ साथ कुछ गैजेट बाई करना है उसके लिए भी loan ले सकते हो, और फैमिली का जो कुछ ओकेशन है यानी कि कुछ फंक्शन है उसके लिए भी loan ले सकते हो, होम रेनोवेट कराना है उसके लिए loan ले सकते हो। इसके साथ साथ पर्सनल डेली एक्सपेंसेस जो खर्चे रहते हैं उसके लिए भी आप loan ले सकते हो।
तो चलिए अब आपको क्या करना है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो मैंने लिंक दिया है उस लिंक पर जाकर ऐप को इंस्टॉल कर लेना है। जब ऐप को इंस्टॉल कर लेंगे उसके बाद ऐप को ओपन कर लेना है। जब ऐप को ओपन करेंगे तो उसके बाद आपके सामने इस तरह का जो है इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर मेंशन करना है और यहाँ पर सेंड ओटीपी का जो ऑप्शन है इस पर आपको प्रेस कर देना है। उसके बाद आपके मोबाइल पर एक ओटीपी जाएगा, ओटीपी आपको यहाँ पर मेंशन करना है और जब ओटीपी मेंशन कर दे उसके बाद लॉगिन कर लेना है, तो लॉगिन हो जाएगा, यानी कि आपका अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना आधार कार्ड नंबर देना है, आधार कार्ड नंबर मेंशन करना है। उसके बाद सेंड ओटीपी का जो ऑप्शन है इस पर आपको प्रेस कर देना है। उसके बाद आपके आधार कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक रहता है उस पर ओटीपी आएगा, ओटीपी यहाँ पर मेंशन करना है और फिर वेरीफाई आधार कर लेना है। इससे आपका आधार कार्ड जो है वेरीफाई हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है कि आप सैलरीड पर्सन है या फिर सेल्फ एम्प्लॉय है। जैसे कि यहाँ पर मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ, मैं सैलरीड पर्सन हूँ। जब यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे अपने हिसाब से, उसके बाद यहाँ पर आपको अपना कोई दूसरा मोबाइल नंबर देना है, अल्टरनेट मोबाइल नंबर आपको मेंशन करना है। यहाँ पर आपको अपनी ईमेल आईडी मेंशन करनी है। यहाँ पर जिस भी कंपनी में जॉब करते हो उस कंपनी का नाम और कंपनी का फुल एड्रेस और यहाँ पर आपकी मंथली इनकम क्या है वो मेंशन करनी है। और यहाँ पर आपको अपने बैंक का लास्ट का लास्ट सिक्स मंथ की बैंक स्टेटमेंट आपको अपलोड करनी है। जब ये कर दें उसके बाद आपको नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट करने नेक्स्ट करने के बाद उसके बाद यहाँ पर आपको रेफरेंस देना रहता है। यहाँ पर आप फैमिली का रेफरेंस आप दीजिए, उसका नाम कॉन्टैक्ट नंबर देके आप जो सेव डिटेल्स का जो ऑप्शन है इस पर आपको प्रेस कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना पैन कार्ड नंबर मेंशन करना है। जब पैन कार्ड नंबर यहाँ पर मेंशन कर दें उसके बाद यहाँ पर वेरीफाई कर लेना है, पैन कार्ड वेरीफाई हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको अपनी बैंक अकाउंट की डिटेल देनी रहती है, बैंक सेलेक्ट करना है, बैंक अकाउंट नंबर देना है और यहाँ पर जो है दोबारा से बैंक अकाउंट नंबर देना है और यहाँ पर आईएफएससी कोड यहाँ पर मेंशन करके सेव डिटेल्स का जो ऑप्शन है इस पर आपको प्रेस कर देना है, क्योंकि यहाँ पर जो बैंक अकाउंट की डिटेल देंगे इसमें आपका loan का पैसा आएगा और इसी से आपकी ईएमआई कटेगी। उसके बाद जब बैंक अकाउंट की डिटेल मेंशन कर दें, पैन कार्ड नंबर वेरीफाई कर ले, उसके बाद नेक्स्ट कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको जो है अपना कैमरा ओपन करना है और अपनी एक सेल्फी अपलोड करनी है। तो देखिए इस तरह से आ जाएगा। यहाँ पर आपको ओपन कैमरे का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पर प्रेस करके आपको अपनी एक सेल्फी ले लेनी है और सेव डिटेल्स का जो ऑप्शन है इस पर आपको प्रेस कर देना है। उसके बाद आपकी जो वेरिफिकेशन है वो पेंडिंग में चली जाएगी, इनकी इनकी तरफ से वेरीफाई किया जाएगा जो आपने डिटेल दी है। और यहाँ पर बता रखा है 24 से 48 आवर्स, बल्कि 10 से 15 मिनट लगते हैं, यहाँ पर मैक्सिमम बता रखा है 10 से 15 मिनट में आपकी वेरिफिकेशन कंप्लीट हो जाएगी। और जैसे ही आपकी वेरिफिकेशन कंप्लीट हो जाएगी उसके बाद जो है यहाँ पर दिखा दिया जाएगा कि आप कितनी अमाउंट का loan आप ले सकते हो। यहाँ पर देखिए हमारे केस में यहाँ पर आ गया congratulation your profile has been approved, now get instant money in your bank account. अब यहाँ पर आया है कि अट्ठाईस हज़ार रुपये अगर लेने हैं तो यहाँ पर हमें 24 दिन के लिए 24 डेज के लिए मिलेंगे और यहाँ पर उनतीस हज़ार रुपये लेने हैं तो 28 डेज के लिए मिलेंगे और अगर तीस हज़ार रुपये लेने तो 28 दिन के लिए मिलेंगे और अगर पचास हज़ार रुपये का हमें लेने हैं तो 90 दिन के लिए, यानी कि तीन महीने के लिए हमें मिल जाएंगे। तो अगर आपको ऐसा लगता है कि भाई मेरे को कुछ पैसों की ज़रूरत है पंद्रह बीस दिन के लिए, उसके बाद मैं जो है रीपेमेंट कर दूंगा, तो काफ़ी अच्छी ऐप है, यहाँ से आप अप्लाई कर सकते हो। जैसे कि अट्ठाईस हज़ार रुपये आपको मिल जाएंगे, उसके बाद चौबीस दिन का आपको समय मिलेगा, चौबीस दिन में आप जो है इनका वापस आप पे कर सकते हो। तो अपने हिसाब से यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिए। जैसे कि यहाँ पर मैं पचास हज़ार रुपये का मेरे को लेना है तो यहाँ पर नब्बे दिन के लिए ये दे रहे हैं, तो यहाँ पर मैं अप्लाई का ऑप्शन इस पर मैं प्रेस करता हूँ। जैसे इस पर प्रेस करूँगा उसके बाद यहाँ पर दिखा देगा, यहाँ पर देखिए कंप्लीट डिटेल आ गई कि पचास हज़ार रुपये का loan लेते तो इंटरेस्ट यहाँ पर इक्कीस सौ रुपये बता रखा है, कन्वेंस फीस यहाँ पर जीरो बता रखा है, प्रोसेसिंग फीस यहाँ पर बारह सौ रुपये, जीएसटी रहता है वो तो किसी भी ऐप से लेंगे तो अठारह परसेंट जीएसटी आपको पे करनी रहेगी, तो यहाँ पर जीएसटी इतना और बैंक अकाउंट में पैसा कितना आएगा यहाँ पर दिखा दिया, इतना पैसा आपके बैंक अकाउंट में क्रेडिट किया जाएगा। अब यहाँ पर ड्यू इन यहाँ पर दे रखा है इतने दिन में यहाँ पर आपकी जो है तीन ई एम आई जाएंगी यहाँ पर बता रखा है, और यहाँ से आप पे भी कर सकते हो, पे नाउ का ऑप्शन है इस पर प्रेस करके आप पे कर सकते हो। तो इस तरह से, और जैसे यहाँ पर अप्लाई कर देंगे उसके बाद जो है आपका पैसा आपके बैंक अकाउंट में क्रेडिट कर दिया जाएगा और आपको कुछ इस तरह से मैसेज आ जाएगा कि कॉन्ग्रेचुलेसन, आपका loan जो है वो अप्रूव हो गया है और इस आपका पैसा जो है आपके बैंक अकाउंट में जल्द ही जो है क्रेडिट कर दिया जाएगा। तो इस तरह से आप इस ऐप के माध्यम से loan ले सकते हो। और यहाँ पर देखिए आपको मैसेज आएगा, इसमें दिखाया बताया जाएगा कि जो loan दिया जाएगा बीपी सिक्योरिटी के द्वारा दिया जाएगा, ये एनबीएफसी है यानी कि नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी है। ऐसी कंपनी, ऐसे बैंक्स जिनको आरबीआई की तरफ से, जो एनबीएफसी रहती हैं उनको आरबीआई की तरफ से लाइसेंस मिला रहता है, आरबीआई की तरफ से अब आरबीआई में रजिस्टर्ड रहते हैं, एनबीएफसी रहती है ये, तो इनकी तरफ से loan दिया जाता है। तो ये इंस्टेंट फंड जो ऐप है ये बीपी सिक्योरिटी सिक्योरिटीज एनबीएफसी है, इनके साथ जुड़ी हुई है, इनकी तरफ से आपको loan दिया जाएगा। तो ये है एक कंप्लीट प्रोसेस। इस तरह से आप जो है इंस्टेंट आप जो है पचास हज़ार रुपये तक का आप loan ले सकते हो इंस्टेंट फंड ऐप के माध्यम से। मैंने आपको कंप्लीट जानकारी दे दी। इसके बावजूद भी अगर आपके मन में कोई डाउट रह गया है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, पूरी पूरी कोशिश रहेगी आपका जो भी कमेंट रहे उसका आंसर देने की। बाकी ऐप का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, कमेंट में मैंने पिन कर दिया, वहां से आप जा सकते हो। बाकी इनकी वेबसाइट का लिंक भी मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया, इनकी वेबसाइट पर भी आप विजिट कर सकते हो। तो बस आज की वीडियो में यही जानकारी आप सभी के साथ शेयर करनी थी। आशा करता हूँ जानकारी पसंद आई होगी। जानकारी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और ऐसी जानकारी आगे भी पाना चाहते हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलता है जल्द एक और नई जानकारी के साथ, अपना ख्याल रखिएगा। बाय बाय, टेक केयर।